आज मैं आपके लिए एक ऐसा DIY hair oil लेकर आई हूँ, अगर उसका आप रेगुलर यूज करोगे देन आपकी हेयर रिलेटेड जो भी प्रॉब्लम्स हैं, लाइक अगर आपके बाल पतले हो गए हैं, आपके बालों में ग्रोथ नहीं हो रही है, आपके बालों का ग्रोथ जो है वो रुक गया है, आपको स्प्लिट एंड्स की प्रॉब्लम हो रही है, आपके बाल रफ और फ्रीजी हो गए हैं, आपके बाल बहुत ही ज़्यादा झड़ते हैं, इस DIY oil का अगर आप अच्छे से यूज करते हो अपने बालों पर, अपने स्कैल्प पर रेगुलर यूज करते हो, देन ये आपके लिए एक रामबाण का काम करेगा। आपके बाल झड़ने कम हो जाएंगे, आपके बालों में धीरे धीरे ग्रोथ होने लगेगा और इसके साथ ही आपके बाल ठीक हो जाएंगे, उनमें वॉल्यूम आ जाएगा। और गाइज अगर आपके स्कैल्प hairs डैमेज हो गए हैं देन ये DIY oil आपके स्कैल्प और hairs को रिपेयर करेगा, उनको रिजुविनेट करेगा। तो चलिए जानते हैं कि इस ऑयल को प्रिपेयर कैसे करना है और इस ऑयल को बनाने में आपको कौन-कौन से इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी।
इस तेल को बनाने के लिए आपको चाहिए होगा 10 से 15 लहसुन की कलियां, 50 ग्राम के करीब अदरक, 2 से 3 प्याज। प्याज को आप अच्छे से छील लेना और इन सारी चीज़ों को आप अच्छे से क्लीन कर लेना। ध्यान रहे इन सब में पानी की बूंदें नहीं होनी चाहिए, आप इन सबको अच्छे से ड्राई कर लेना। इसके साथ ही ब्लैक अनियन सीड्स, जिसको कि कलौंजी भी कहते हैं, और मेथी के दाने जिसको फेनुग्रीक सीड्स भी कहते हैं। इन सभी चीज़ों के साथ आपको हिबिस्कस फ्लावर चाहिए होगा, जिसको उड़हल के फूल भी कहते हैं। और इसको बनाने के लिए हम कोकोनट ऑयल का यूज करेंगे। आप कोई भी कोकोनट ऑयल का एक पूरा डब्बा ले सकते हो, 250 मिलीलीटर का।
तो गाइज़ अगर आप इतना सब नहीं करना चाहते हो, आपको ये सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं मिल पा रहे हैं, बिकॉज बहुत सारी गर्ल्स हैं जो घर से बाहर हॉस्टल या पीजी में रहते हैं, उन्हें ये सारे इंग्रेडिएंट्स नहीं मिल पाते हैं, या फिर जो लोग वर्किंग हैं, स्टूडेंट्स हैं, उनके पास टाइम की कमी होती है, ऐसे में वो लोग ये सारे DIYs नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे सारे लोगों के लिए मैं एक प्रोडक्ट मेंशन करना चाहूँगी जो है Kapiva का hair care juice. और गाइज इसको आपके साथ शेयर करने का एक और रीज़न है, हम बाहर से तो अपने बालों के लिए, अपने स्कैल्प के लिए बहुत कुछ यूज करते हैं, like shampoo, oil, serums etcetera, but ये सभी चीज़ें आप सिर्फ बाहर से यूज कर पाते हो। बाहर से ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होता है हम बॉडी को अंदर से कैसे हील करें। हमारी बॉडी जब अंदर से सही होती है तो ये सारे एक्सटर्नल प्रोडक्ट्स भी अच्छा काम करते हैं। और ऐसे में इम्पॉर्टेंट होता है कि हम कंज्यूम क्या करें, specially for good hair health, जिससे हमारे hairs को बॉडी में अंदर से भी बेनिफिट्स मिले। और ऐसे में ये hair care juice आपके लिए बेस्ट ऑप्शन होगा आप सभी के लिए। ये hair care juice एक ड्रिंकेबल हेयर वाइटलाइज़र है जो आपके हेयर से related problems like hair fall, बालों का पतला हो जाना, hair growth रुक जाना, डैंड्रफ या फिर premature greying, इन सब के रूट कॉज को पहचान कर उनको सॉल्व करता है। इसके साथ ही hairs के लिए इसेंशियल सारे न्यूट्रिएंट भी आपको प्रोवाइड करता है। इस hair care juice में बहुत सारे हर्ब्स भी हैं लाइक Amla, Bhringraj, Ashwagandha और Noni. ये हर्ब्स आपके बालों को मजबूत बनाते हैं और अगर आपको premature greying यानी कि बाल आपके कम एज में ही सफ़ेद होने लगे हैं देन इसको भी ये प्रिवेंट करता है। जैसा कि आपको पता होगा, स्ट्रेस भी एक मेन रीज़न होता है hair fall होने का।
इस hair care juice में मौजूद Ashwagandha आपकी बॉडी को अंदर से हील करता है और आपको डी स्ट्रेस होने में हेल्प करता है। Amla हेल्प करता है बालों को मजबूत बनाने में, बालों को थिक करने में और इसके साथ ही ये आपके ब्लड को अंदर से प्यूरिफाई करता है और premature greying को भी रोकने में हेल्प करता है। Bhringraj ब्लड सर्कुलेशन को इम्प्रूव करके hair growth को फैसिलिटेट करता है और साथ ही डैंड्रफ की प्रॉब्लम को भी ख़त्म करता है। Noni ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव करने के साथ ही स्कैल्प और हेयर को मजबूत बनाता है। ये जो प्रोडक्ट है ये 100% नेचुरल और आयुर्वेदिक है। ये product artificial taste enhancers, sweeteners या रिफाइंड शुगर से पूरी तरह फ्री है। सारे इंग्रेडिएंट्स जो इस hair care juice में यूज किए गए हैं उन सभी इंग्रेडिएंट्स का यूज़ उनके ऑप्टिमम स्टेट में किया गया है ताकि उनमें मौजूद नेचुरल टेस्ट एंड गुडनेस आपके hairs को मिल सके डायरेक्टली इस hair care juice के ज़रिए। और साथ ही इसमें यूज्ड एक्सट्रैक्ट्स को केमिकल फ्री मेथड से बनाया गया है। इस hair care juice को यूज़ करने के लिए सबसे पहले आपको बॉटल को शेक करना है। पहले पंद्रह दिन जब आप इसको कंज्यूम करोगे तब आपको इसे एक गिलास पानी में 15 ml ऐड करके डाइल्यूट करना होगा और 15 दिन के बाद आप इसको 30 ml ऐड कर सकते हो। और एक बात का आपको खास ध्यान रखना है, इसे आपको खाली पेट नहीं पीना है। इसको आप खाना खाने के बाद दिन में दो बार ले सकते हो। सो गाइज, अगर आपको भी ये प्रोडक्ट बाय करना है देन आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर इस प्रोडक्ट को चेकआउट कर सकते हो।
तो चलो अब इस ऑयल को बनाने की तैयारी करते हैं। सबसे पहले हमने जो प्याज लिया है उसे छोटे-छोटे टुकड़ों में कट कर लेंगे। इसके साथ ही जो हमने अदरक लिया है, अदरक को भी हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे। जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा था कि आप इन सारी चीज़ों को यानी कि अदरक, लहसुन और प्याज को अच्छे से क्लीन कर लेना और इसको सुखा लेना। इसके बाद आपको गैस पर कढ़ाई चढ़ानी है। ध्यान रहे आप जो बर्तन ले रहे हो, जिस बर्तन का आप यूज़ कर रहे हो वो मोटे चदरे वाला होना चाहिए और गैस की फ्लेम हमेशा लो होनी चाहिए। कढ़ाई चढ़ाने के बाद जब ये कढ़ाई हल्की सी गर्म हो जाए तब इसमें कोकोनट ऑयल को हम डाल देंगे और इसके बाद जो भी चीज़ें हमने ली हैं सबको इसमें एक एक करके डाल देंगे। इसमें जो हमने अनियन ऐड किया है, अनियन में मौजूद सल्फ़र हेयर ब्रेकेज और हेयर थिनिंग को प्रिवेंट करने का काम करते हैं। प्याज हेयर फॉलिकल्स को नरिश करता है और नरिश्ड हेयर फॉलिकल्स हमारे हेल्दी हेयर के रीजनरेशन में हेल्प करते हैं। अदरक जो है वो hair growth को स्टिमुलेट करता है और इसके साथ ही हेयर रूट और हेयर फॉलिकल्स को मजबूत बनाता है, जिससे आपके hair fall कम होते हैं। गार्लिक यानी कि लहसुन हेल्प करता है हमारे ब्लड सर्कुलेशन को बूस्ट करने में, जिससे हमारे hairs एंड स्कैल्प को मैक्सिमम नरिशमेंट मिल पाता है। इसके साथ ही ये हेल्प करता है हेयर फॉलिकल्स को क्लेंज करने में, मजबूत करने में और हमारे स्कैल्प की डैंड्रफ लाइक इशूज़ को ट्रीट करता है, साथ ही hair fall को भी कंट्रोल करता है। इसमें जो हम हिबिस्कस ऐड करने वाले हैं ये हेयर लॉस को कम करता है, आपके बालों को थिकन करता है, उनमें वॉल्यूम ऐड करता है, इसके साथ ही डैंड्रफ को भी ट्रीट करता है।
एक बार हमने इन सारी चीज़ों को तेल में ऐड कर लिया, इसके बाद हम इसे लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। आपको इसे लगभग 30 मिनट तक पकाना होगा और हर 10 मिनट या फिर 5 मिनट पर आप इसको चलाते रहना। तो आपको पता कैसे चलेगा कि आपका तेल अब तैयार है? तो हमने जो इसमें प्याज और लहसुन ऐड किया है, आपको देखना है कि प्याज पूरी तरह से ब्राउन हो चुका है। अगर प्याज ब्राउन हो गया है और वो नीचे जाकर बैठ गया है, इसका मतलब आपका तेल अब तैयार है और आप गैस की फ्लेम को बंद कर देना। इस ऑयल को स्टोर करने के लिए आपको इस तरह की एक कांच की बॉटल चाहिए होगी जो पूरी तरह से एयर टाइट हो जाए। तो जो घर में मिक्स्ड अचार आते हैं उसकी जो बॉटल्स होती हैं, मैंने उसको अच्छे से साफ़ करके लिया है। फ्लेम को बंद करने के बाद लगभग 30 से 45 मिनट तक आप इसको ठंडा होने देना। जब हमारा तेल ठंडा हो जाएगा तब इसको एक चाय छन्नी की मदद से हम छान लेंगे। आप चाहो तो किसी और की हेल्प ले सकते हो, अगर आप छोटे हो तो किसी बड़े की हेल्प ले लेना। और ध्यान रखना कि जब तेल पूरी तरह से ठंडा हो जाए तभी आप इसको छानना। तो इस तरह से जब आप इसको छान लोगे तो सारा तेल बाहर निकल आएगा और जो भी बचा खुचा तेल कढ़ाई में हो या फिर किसी बर्तन में हो उसको आप अपने बालों में लगा लेना और उसके बाद इसको बॉटल में डालना। बॉटल में डालने के बाद आपको इसमें दो चम्मच कैस्टर ऑयल ऐड करना है। कैस्टर ऑयल ऑप्शनल है, अगर आप hair growth तेज़ी से चाहते हो देन कैस्टर ऑयल ज़रूर मिक्स करना। और इसके बाद बस आप ऑयल को बंद कर दो और जब भी मन करे आप इसका अप्लाई कर सकते हो। मैं आपको कहूँगी कि आप वीक में एटलीस्ट दो दिन इस ऑयल को अपने बालों में यूज करना। इस ऑयल को आप हेयर वॉश करने से पहले अपने बालों में लगा लेना और चाहो तो इसको रात भर के लिए भी छोड़ सकते हो। इसको कम से कम वीक में दो दिन ज़रूर अप्लाई करना।